साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और उसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लूसिव खबरें सुशान सिंग राचपूत को हमारे बीच से गए दस महीने का वक्त होने वाला है और दस महीने बाद उस सिदार्द पिठानी को लेकर सबसे बड़ी खबर आई है जो सुशान के ही घर में रहता था सुशान के लिए काम करता था और सबसे बड़ी बात सुशान के घर में क्या होता था क्या हो रहा था सुशान के साथ भी क्या क्या हुआ था वो सब कुछ भी पिठानी जानता है अब सुशान के पैसों की रोटी खाने वाला वही से धार्थ पिठानी अमीर हो गया है जी हाँ करोडों में खेल रहा है गारी बंगला यहां तक की बोड़ी गार्ट भी रख लिये हैं और सुशान के जाने के बाद अचानक हुई पिठानी की तरक्की ने सभी को एरान कर द और वीडियो को शेयर भी करें तो सिधार्थ पिठानी वो शक्स है जिसने 14 जून को सबसे पहले सुशान को देखा था और सिधार्थ पिठानी ही सबसे पहले उस कमरे के अंदर गया था जिसमें सुशान के बारे में कतित तोर पर दावा किया जाता है पिठानी सुशान के स सुषांद के घर में रहता था और सुषांद सिंघ-र राजपूत के लिए ही काम भी करता था शुरूबात से ही सभी को शक रहा है पिठानी सुषांद के आरोपियों में भी शामिल हो पिठानी पर कई तरह की आरोप लगते रहे हैं अब उसी पिठानी को लेकर बहुत बड़ा खुलासा हुआ है और ये खुलासा सुशांत के ही करीबी दोस गनेश हिवारकर ने किया है यहां हिवारकर ने हैरानी भरा खुलासा किया है अब क्या है वो दावा और खुलासा आपको सिल्सलिवार तरीके से बताते हैं आप भी देखे गणेश हिवारकर ने ट्वीट कर दावा किया है कि सिधार्थ पिठानी ने मर्सडीज कार खरीद ली है जी हाँ करोडों की कीमत वाली मर्सडीज कार सिधार्थ पिठानी ने खरीद ली है और बड़ी बात ये है कि साल भर पहले तक पिठानी सुशान्त के साथ काम करता था तो उसकी सेलरी पचास हजार रुपे महीना भी नहीं थी लेकिन अब अचानक से सिधार्थ पिठानी के करोडों की मरसडीज कार खरीदने की बात सामने आ गई है इतना है नहीं आके देखिए हिवारकर ने दावा किया है कि सिधार्थ पिठानी ने मुंबई में बंगला खरीदने की बात हो रही है अब यहाँ पर समझे है मुंबई में एक 2BH की अपार्टमेंट ही एक करोडों से ज़्यादा की कीमत का होता है और अगर अच्छी लोकैलिटी में अपार्टमेंट हो तो कीमत इसकी ही कई करोड में होती है और मुंबई में बंगला कम से कम 100 करोड से ज़्यादा की कीमत में मिलेगा अब ऐसे में सिधार्थ पिठानी को लेकर दावा किया गया है हिवारकर ने दावा किया है कि सिधार्थ पिठानी ने मुंबई में कई सो करोड की कीमत वाला बंगला खरीद लिया है जो कि सबसे हैरानी भरी बात है बात सिर्फ यहीं तक नहीं है आगे देखिए हिवारकर ने एक और दावा किया है गणेश हिवारकर ने दावा किया है कि सिधार्थ पिठानी ने अपने लिए बोडी गार्ड भी रख लिये है जी हाँ पिठानी ने अपने लिए सिक्यूर्टी गार्ड रख लिये है जिनने मोटी सेलरी हर महीने दी जा रही है अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि पिठानी जो कि खुद सुशान्त के टुकड़ों में पलता था सुशान्त का ही खाना खाता था, सुशान्त के घर पर रहता था अब वो अचानक से सुशान्त के जाने के बाद इतना अमीर हो गया है कि उसने मर्सेडीज कार खरीद ली, महेंगा बंगला खरीद लिया और यहां तक की बोडी गार्ड भी रख लिये अब गणेश हिवारकर ने पिठानी को लेकर बहुत बड़ा दावा किया है और पिठानी की ये तरक्की हैरान कर रही है क्योंकि पिठानी के पास अचानक से इतना पैसा कहां से आ गया इस पर सवाल खड़ा हो रहा है क्या रातो रात पिठानी के हाथ कोई लोटरी लग गई या फिर किसी ने पिठानी पर पैसों की बारिश कर दिये और अगर किसी ने पिठानी को इतने सारे पैसे दिये हैं तो आकर क्यों दे दिये क्योंकि पिठानी तो ऐसा कोई काम नहीं करता कि जिससे अचानक उसे कई सो करोड दे दिये जाएं लिहाजा सवाल उठना लाजमी और उपर से सुशान सिंग राचपूत के केस में सिधार्थ पिठानी आरोपी है सब कुछ जानता है और पिठानी लंबे समय से गाया भी है और अचानक पिठानी तो सामने नहीं आये लेकिन उसकी खबर उसकी करोणों कमाने वाली खबर उसके महेंगे शौक वाली खबर मनाक सच है क्योंकि मामला पूरी तरह से सुशान सिंग राचपूत की तरह भी मुड़ जाएगा पिठानी के पैसों का कनेक्शन भी सुशान के साथ ही जोड़ता हुआ दिखाई देगा क्योंकि सुशान सिंग राचपूत के केस में सिधार्थ पिठानी आरोपी है ऐसे धा दावे से कितना सहमेत हैं क्या हुआ कई पिठानी ने किसी से डील कर ली है कमेंट करके आप भी जरूर बताएं और वीडियो को अभी शेयर करें संदीब सिंग वो शक्स हैं जो कि सुशान्त की मौत के बाद टीवी कैमरों में चाय रहे अलग-अलग जिके इंटरव्यू दिये और सुशान्त की मौत को सीधे सीधे शुरुआती जांच से पहले ही खुदकुशी का मामला बताते रहे उनके कई ऐसे इंटरव्यूज अभी यूट्यूब पर मौजूद हैं जिनमें वो खुदकुशी को बार-बार डिफेंड करते दिखे 14 जून के बाद सोशल मीडिया पर लगातार पोस्ट कर सुशान्त को अपना करीबी घनिष्ट मित्र भी साबित करते रहे और जब संदीब सिंग पर उंगलियां उटनी शुरू हुई तो संदीब सिंग ने खुद के बचाव में पुरानी वाटसेप चैट भी निकाल डाली हलनकि संदीब से पूछताच कर चुकी है संदीब को अभी तक किसी तरह की क्लीन चिट नहीं दिए क्योंकि इस मामले में अब तक किसी को भी क्लीन चिट नहीं दी गई है तो अब सुशान्त की मौत के करीब 10 महीने बाद संदीप सिंग को लेकर सोशल मीडिया में एक बार फिर से बड़ा दावा किया जा रहा है और वो दावा ये है कि संदीप सिंग 14 जून के बारे में कुछ नहीं बलकि सब कुछ जानता है और संदीप सिंग का कड़ाई से इंटरोगेशन किया जाना चाहिए गनेश हिवारकर ने ट्वीट किया है, इस ट्वीट में हिवारकर ने दावा किया है कि मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि संदीप सिंग को सब पता है हिवारकर के शब्दों की बात करें तो हिवारकर ने लिखा है I am saying this from day one, संदीप को सब पता है He made a biography film on our Prime Minister for election purpose in 2019 Think, he is very powerful. Why Vivek Obarai come in funeral? He has both side connection Maagadi सरकार and also with BJP, Sandeep key to SSR murder जिया हिवारकर ने साब शब्दों में लिखा है Sandeep Singh Sushant की मौत की ऐसी पहली ऐसी कड़ी है जिसे सब कुछ पता है उसका महराष्ट सरकार और BJP दोनों जगए गहरा connection है और Sushant की मौत के बाद Sushant के परिवार के करीब आकर उसने अपनी पहुँच का भी भरपूर फाइदा उठाया है हिवारकर के मुताबिक Vivek Obarai जो कि Sandeep की नरेंदर मोदी वाली फिल्म के हीरो थे वो Sushant के फुनरल में आखिर क्यों आई थे यह सोचने वाली बात है हिवारकर का कहना है कि Sandeep बहुत पावरफुल है उसकी एप्रोच हर जगए अब हिवारकर के स्ट्वीट के बाद सुशान के फैंस भी हिवारकर की बात को पूरी तरह से समर्थन कर रहे हैं उसकी बात को सही बता रहे हैं फैंस के कमेंट साब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि फैंस भी मानते हैं कि Sandeep भले ही सुशान की मौत के लिए जिम्यदार ना हो मगर संदीप सिंग बहुत कुछ जानता है जिसे सुशान के गुनागार परदफाश हो जाएंगे वैसे इस शुरुवाथी समझ से ही कहा जा रहा है कि Sandeep सिंग को बहुत कुछ पता है संदीप सिंग से पूछ ताज होनी चाहिए कई जाच अजेंसियां इसमें जाच कर रही है और संदीप सिंग से ये जाच अजेंसियां अगर पूछ ताज करती हैं तो हो सकता है कि सुशान सिंग राजपूत के मामले में सुशान के राजपूत के मामले में कई सारी बातें कई नई एंगल्स पता लग सकते हैं सामने आ सकते हैं और इसी बात को कनेश हिवारकर ने एक बार फिर से कहा है जियां वही हिवारकर जो लगातार अपनी जान को खत्रा बताते रहे हैं लगातार सुशान सिंग राचपूत के लिए लड़ते रहे हैं और लगातार सुशान के इंसाफ के लिए आवाज भी उठाते रहें अब हिवारकर के साथ साथ फैंस का भी यही कहना है कि संदीब से कडाई से पूछताच होनी चाहिए और तब पूरा सच सामने आ जाएगा तो हिवारकर की बातों से आप कितना सहमत नहीं संदीब सिंग की जाच और कडाई से पूछताच क्या होनी चाहिए कमेंट बॉक्स में अपनी राइज जरूर दें और वीडियो को अभी शेयर करें फ्लेम मीडिया रिपोर्ट